यहुदा की पत्री पहला अध्याय दया और शांती और प्रेम तुम्हें बहुतायत से प्राप्त होता रहे हे प्रियों जब मैं तुम्हें उस उध्यार के विशे में लिखने में अत्यांत परिश्रम से प्रियतन कर रहा था जिसमें हम सब सहबागी हैं तो मैंने तुम्हें यह समझाना अवश्यक जाना कि उस के लिए पूरा यत्थ न करो जो पवित्र लोगों को एक ही बार सौपा गया था क्योंकि कितने ऐसे मनुष्य चुपके से हम में आ मिले हैं जिनके इस धंड का वर्नन पुराने समय में पहले से ही लिखा गया था ये भक्ति हिन है और हमारे परमेश्वर के अनुग्रह को लु तो भी मैं तुमें इस बात की सुधी दिलाना चाहता हूं कि प्रभु ने एक कूल को मिस्र देश्य चुडाने के बाद विश्वास न लाने वालों को नाश कर दिया फिर जिन स्वर्गदूतों ने अपने पद को स्थिर न रखा वरन अपने निज निवास को छोड़ दिय उसने उनको भी उस भीशन दिन के न्याय के लिए अंदकार में जो सदाकाल के लिए है बंधनों में रखा है जिस रिती से सदोम और अमोरा और उनके आसपास के नगर जो इनके नाई विविचारी हो गए थे और पराय शरीर के पीछे लग गए थे आग के अनंत दंड में पढ़कर दृष्टांत ठेरे हैं उसी रिती से ये सुपनदर्शी भी अपने अपने शरीर को अशुद्ध करते और प्रभुता को तुछ जानते हैं और उन्चे पदवालों को भूरा भला कहते हैं परंतु प्रधान स्वर्ग दूद मिकाईल ने जब वो शैतान से मुसा क लोत के विशे में वादविवात करता था तो उसको बुरा भला कहके दोश लगाने का साहस न किया पर यह कहा कि प्रभु तुझे डांटे पर यह लोग जिन बातों को नहीं जानते उनको बुरा भला कहते हैं पर जिन बातों को अचेतन पशुओं की नाई स्वभाव ही से जानते हैं, उनमें अपने आपको नाश करते हैं, उन पर हाय कि वे कैन की सी चाल चले, और मजदूरी के लिए बिलाम की नाई ब्रस्ट हो गए हैं, और कोरह की नाई विरोध करके नाश हुए हैं, ये तुम्हारी प्रेम सभावों में तुम्हारे साथ खाते पीते, समुद्र में छिपी हुई चटान सरीखे हैं, और बेधडग अपना ही पेट भरने वाले रखवाले हैं, वे निर्जल बादल हैं, जिने हवा उधाले जाती हैं, पतजड के निश्फल पेड हैं, जो दो बार मर चुके हैं, और जड से उखड गए हैं, ये समुद्र की प्रचंड खि उच्छालते हैं, ये डावा डोल तारे हैं, जिन के लिए सदा काल तक घोर अंदकार रखा गया है, और हनोक ने भी जो आदम से सात्वी पीड़ी में था, इनके विशे में ये भविश्यद्वानी की, की देखो, प्रभु अपने लाखों पवित्रों के साथ आया, के सब का न्याय करे, और सब भक्तिहीनों को उनके अभक्ति के सब कामों के विशय में, जो उन्होंने भक्तिहीन होकर किये हैं, और उन सब कठोर बातों के विशय में, जो भक्तिहीन पापियों ने उसके विरोध में कहीं हैं दोशी ठहराएं ये तो असंतुष्ट कुड़कुड़ाने वाले और अपने अभिलाशाओं के अनुसार चलने वाले हैं और अपने मुझ से घमंड की बातें बोलते हैं और वे लाब के लिए मुझ देखी बठाई किया करते हैं पर हे प्रियों तुम उन बातों क स्मर्ण रखो जो हमारे प्रबु ईश्यु मसी के प्रेरित पहले कह चुके हैं वे तुम से कहा करते थे कि बिछले दिनों में ऐसे ठट्टा करने वाले होंगे जो अपने अभगती के अभिलाशाओं के अनुसार चलेंगे ये तो वे हैं जो फूट डालते हैं ये शारिरिक लोग हैं जिन में आत्मा नहीं पर हे प्रियों तुम अपने अती पवित्र विश्वास में अपनी उन्नती करते हुए और पवित्र आत्मा में प्रार्थना करते हुए अपने आपको परमेश्वर के प्रेम में बनाए रखो अनंत जीवन के लिए हमारे प्रबु ईश्यु में से जपट कर निकालो और बहुतों पर भय के साथ दया करो परन उस वस्त्र से भी घ्रणा करो जो शरीर के द्वारा कलंकित हो गया है अब जो तुम्हें ठोकर खाने से बचा सकता है और अपनी महिमा की भर्पुरी के सामने मगन और निर्दोश करके खड़ा कर सकता है उस अद्वेत परमेश्वर हमारे उधार करता की महिमा और गवरव और पराक्रम और अधिकार हमारे प्रभु एश्य मसी के द्वारा जैसा सनातन काल से है अब भी हो और युगान युग रहे आमीन क्वेत रहे आमीन झाल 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 झाल